तो आपको स्टार्टिंग से क्या करना है, जैसे कि मैंने यहाँ पे बॉर्डर बना करके रख लिया है और उसके बाद मैं आपको स्टार्टिंग से शुरू से बना करके बताऊंगी कि कैसे बनेगा ये डिज़ाइन। तो पहले फंदे आप स्किप कर लीजिए, ऊन को अपनी ओर लाइए इस तरीके से, और तीन फंदे हमें उल्टे बीनने हैं, एक दो और ये तीन, तीन फंदे उल्टे बीनेंगे, ऊन इधर ही रहेगा और तीन फंदे उतार लेंगे इस तरीके से, वन टू थ्री स्किप कर लेंगे दूसरी सिलाई में। उसके बाद फिर तीन फंदे बीनेंगे, वन टू एंड थ्री, तीन फंदे इस तरीके से बीनेंगे। ये देखिए ऊन यहाँ पे आगे ही रहेगा और फिर वापस से हमें ये तीन फंदे को उतार लेंगे, स्किप कर लेंगे। इन्हीं छह फंदों का पैटर्न रहेगा, तीन तीन फंदों में हमें बार बार रिपीट करना है, तीन तीन फंदे बीनने हैं। जैसे कि ये उल्टा ही रहेगा, एक दो तीन, फिर वापस से तीन निकालेंगे और तीन बीनेंगे, एक दो तीन। इस तरीके से राइट साइड से आपको पूरा कंप्लीट कर लेना है। तीन फंदे बीनने हैं, तीन फंदे उतारने हैं। देखिए इस तरीके से फर्स्ट रो है राइट साइड से, तो ये दो फंदे बच जाते हैं, इसे भी मैं बीन ही लूँगी। उसके बाद फिर हम आ जाएंगे, देखिए फर्स्ट रो आपका इस तरीके से नजर आएगा। अब सेकंड रो हमें बैक साइड से जो फंदे उल्टे बीने हैं उसे उल्टे बीनने हैं, वन टू थ्री और ये हो गया फोर, फोर फंदे। अब जो है यहाँ पे तीन फंदे उतारने हैं, वन टू थ्री, वापस से हमें सेम प्रोसेस इस्तेमाल करेंगे और तीन फंदे बीनेंगे और तीन फंदे को उतारेंगे। देखिए इस तरीके से वन टू एंड थ्री फंदे स्किप करेंगे, वन टू एंड थ्री फंदे बीनेंगे। जैसा कि हमने राइट साइड से किया था सेम हमें बैक साइड से सेकंड सिलाई भी हमें बना लेनी है। वन टू थ्री फंदे स्किप करेंगे और थ्री फंदे बीनेंगे, वन टू एंड थ्री, वापस से one two and three skip करेंगे, थ्री फंदे बीनेंगे, वन टू एंड थ्री। ये हो गया आपका सेकंड रो बैक साइड से। देखिए इस तरीके से आपको बीन करके कंप्लीट कर लेना है। अब ये दो सिलाई बीन लेने के बाद कुछ इस तरीके से नजर आएगा। और अब हम तीसरी सिलाई में क्या करना है, इन सभी फंदों को इस तरीके से देखिए लेंगे और सीधा बीनेंगे, one two three four and five, five फंदे यहाँ सीधा बीन लेंगे, जो बीच में थ्री फंदे को स्किप किए थे। अब देखिए ऊन को यहाँ नीचे से सिलाई को लेके जाना है और इस वाले तीसरे वाले फंदे में हमें सीधे बीनने हैं और इसके नीचे से लाना है, फिर इसे हमें छोड़ देना है इस तरीके से देखिए। और फिर यहाँ पे one two three and four, five. Five फंदे जो है यहाँ पे सीधे बिनाएंगे। उसके बाद वापस से थर्ड वाले सिलाई में ऐसे नीचे लेकर के आएंगे और ऊन को ऐसे निकाल लेंगे। देखिए फिर इसे हमें छोड़ लेना है। फिर यहाँ पे सभी फंदे जो है वन टू थ्री फोर ये हो गया और एक फंदा इधर का भी हो गया, इसे भी सीधा बीन लेना है। वापस से ये दो फंदों के बीच में से लेके जाना है और हमें इस तरीके से निकाल लेना है, फिर इसे छोड़ देना है। देखिए फिर हमें ये जो स्किप किए थे इसे सीधा बीन लेना है, इधर के एक फंदे और एक फंदे उधर के, तो यहाँ पे पांच फंदे जो है हमें यहाँ सीधे बीन लेने हैं। देखिए यहाँ से यहाँ तक पांच फंदे। वापस से हम नीचे से इस तरीके से लेंगे और हमें सिंपल ही फंदे निकाल लेने हैं। फिर इसी तरीके से आपको कंटिन्यू करना है पूरी सिलाई बना करके। देखिए इस तरीके से नीचे से लेके आएंगे और फिर हमें ऐसे फंदे निकाल लेने हैं। देखिए फ्रेंड्स इस तरीके से जो है पूरी सिलाई हमें बीन करके कंप्लीट कर लेनी है। ये हो गया कंप्लीट। अब हमें इसके बैक साइड से जो है सभी फंदे हमें उल्टे उल्टे बीन लेने हैं इस तरीके से। देखिए यहाँ पे सभी फंदे आपने जितने भी रखे हैं, ये फोर्थ सिलाई हो गया बैक साइड से। पूरी सिलाई हमें इसी तरीके से उल्टा बीन लेना है। अब जो है वापस से सेकेंड रो हमें इसी तरीके से रिपीट करना है। देखिए ये फिफ्थ रो है, यहाँ पे one, one two and three, three फंदे उल्टे बीनेंगे और फिर ये वाले जो हमने उतारे हुए थे फंदे उसे हमें उतार लेना है। वन टू एंड थ्री, वापस से हमें थ्री फंदे उल्टे बीनने हैं। वन टू थ्री और फिर थ्री फंदे उतारेंगे। One two and three. Again हमें इसी चीज़ को रिपीट करते जाना है, जैसा कि फर्स्ट रो बनाए थे सेम आपको ये यहाँ पे फिफ्थ रो भी बना लेना है। देखिए इस तरीके से वन टू एंड थ्री और फिर थ्री फंदे बीनना है। One two and three, again one two three, one two three. ये इसी तरीके से आपको जो है पूरी रो बीन करके कंप्लीट कर लेना है। आपने जहाँ पे भी इसे डिजाइन को अप्लाई किया है, सॉक्स वगैरह हो, मोजे हो, कैप हो, उसमें आप इस तरीके से कर लेंगे। फिर बैक साइड से भी हमने जो जिन फंदों को स्किप किया है उसे हमें वापस से उतार लेना है।
देखिए सीधे बिनते हुए बनाएंगे ताकि ये जो उल्टे फंदे हैं वो राइट साइड आ सके, इसलिए इसे सीधे बीनेंगे। फिर ये तीन फंदों को उतार लेंगे, वन टू एंड थ्री फंदे स्किप करेंगे। देखिए, और फिर ये थ्री फंदे को बीनेंगे, वन टू एंड थ्री। वापस से थ्री फंदे स्किप करेंगे और थ्री फंदे बीनेंगे। जो फंदे पहले ही उतारे हुए थे उसी को हमें वापस से उतारना है उसी जगह पे, तो इस चीज़ का ध्यान रखना है। देखिए एक बार और मैं बना करके बता देती हूँ आपको, ताकि आपको नेक्स्ट डिजाइन में कोई दिक्कत ना आए। तो ये हो गया बैक साइड और ये हो गया फ्रंट साइड। अब हमें क्या करना है, वापस से सेम प्रोसेस इस्तेमाल करना है। ये हमें सीधे बीन लेने हैं, वन टू थ्री, ये हो गया। अब जो है ये वाले तीन वाले फंदों में से एक फंदा और हमें बीन लेना है यहाँ पे। फिर वापस से सिलाई को नीचे लेके जाना है और ये सीधे फंदे लेके दो फंदों को के ऊपर से लाके हमें ऐसे रखना है। फिर ये सीधे फंदे बीन लेने हैं, one two three four and five. Again हमें ये दो फंदों के नीचे से लेके जाना है और इस तरीके से फंदे निकाल लेने हैं। देखिए फिर, फिर बीन लेना है, one two three four and five. इसी तरीके से आप कंटिन्यू कर लीजिए, मैं कंप्लीट कर लेती हूँ। तो इन्हीं सारे डिजाइन को जो है बार बार आप रिपीट करते जाएंगे तो बहुत ही प्यारा सा डिजाइन बन करके तैयार हो जाएगा। तो मैंने दो रो यहाँ पे बना करके दिखाए हैं। उम्मीद करेंगे आप सभी को डिजाइन प्लस ये वीडियो पसंद आए होंगे, हेल्पफुल लगे होंगे। कोई दिक्कत है तो कमेंट करके पूछ लीजिएगा और हमारे चैनल को सब्सक्राइब करिए और लाइक करिए हमारे वीडियो को। Thank you.